नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस वन टुड़े और मैं हूँ आपके साथ मांसेगे से मनेपुर में चार महीने सी जातिय हिंसा जारी है रिलीफ कैम्पों में रह रहे हैं लोग अब अपने अपने घर लोटना चाहते हैं हाला कि कुकी लोगों का कहना है कि मैते के साथ रहना मौत के सम्मान है इसलिए मनेपुर में एक अलग कुकी लैंड राज्य की मांग जोर पकड़ रही है 29 तॉगस से शुरू हो रहे विदान सिवा सत्र में भी यही मुद्दा उट सकता है मुखे मंतरी एन्बिरेन सिंग ने पिछले हफते केंद्रिय ग्रहमंतरी अमिट शा से मुलाकात के दौरान इसका जिक्र किया था उन्होंने कहा था कि राज्य में अलग प्रशासन की मांग हो रही है लेकिन हम मनेपुर की शेत्रिय अखंड़ता से समझोता नहीं करेंगे 1972 में मनेपुर पूर्ण राज्य बना इसके लगबग आज साल बाद 1980 के दशक में अलग कुकी लैंड की मांग शुरू है उस वक्त कुकी जोमी विद्रोहियों का पहला और सबसे बड़ा संगटन कुकी नैशनल ऑगनाईज़ेशन यानि के एन ओ अस्तिस्व में आया इसके बाद से ही समय समय पर कुकी लैंड की मांग सामने आती रही 2012 में जैसे ही ये पता चला कि अलग तेलंगाना राज्य की मांग मान ली जाएगी कुकी स्टेट डिमांड कमीटी यानि केसी डीसी संगटन ने कुकी लैंड के लिए आंदुलन का एलान कर दिया केसी डीसी पहले भी समय समय पर हड़ताल और आर्थिक बंद का आवान करता रहा है हाईवे को ब्लॉक करता रहा है और समान को मनिपूर में आने से रोप रहा है मनिपूर में कुकी जन जातिया मुख्य रूप से पहाड़ीयों पर रहती है मनिपूर की कुल आबादी 28.5 लाग है इनमें 30% कुकी है चुराचांदपूर उनका मुख्यगड है चंदेल, कंगपुपी, टेंगनोपाल और सेनापती जिल्लो में भी उनकी बड़ी आबादी रहती है मनिपूर 22,327 वर किलोमेटर शेत्र में फैला हुआ है केसी डीसी 60% से जादा यानी 12,958 किलोमेटर शेत्र को कुकी लैंड बनाने की मांग करता है कुकी लैंड में सदर पहाडियों जो तीन तरफ से इमफाल गाटी को गेरे हुए है कुकी वर्चस्व वाला सुरचानपुर जिल्ला चंदेल जिसमें कुकी और नगा आबादी रहती है इसके साथ ही यहाँ पर नगा बहुत तमिंग लोंग उक्रूल के कुछ हिस्से भी शामे है केसी डीसी और कुकी जोमी समुदाय के लोगों का कहना है कि आदिवासी शेत्र अभी भी भारतिय संग का हिस्सा नहीं बने है उन्होंने तर्क दिया कि 1891 के अंगलो मनेपूर यूद में मनेपूर के राजय की हार के बाद राज्य एक ब्रिटिस सर्शित राज्य बन गया था लेकिन कुकी जोमी की भूमी इस संजोते का हिस्सा नहीं थी केसी डीसी ने यह भी कहा कि अलग देश की नगा मांग के विपरित वे केवल भारतिय संग के भीतर एक अलग राज्य की मांग कर रहा है इसांदोरन का प्रभाव भी पड़ा पूर्व मुक्यमंतरी ओकराम इबोवी सिंग की कॉंगर सरकार ने युनाइटिट नगा काउंसल के कड़े विरोध के बावजूद कुकी प्रभाव वाले सदर हिल्स जो नगा प्रभुत्वस वाली सेनापती जिल्ले का हिस्सा है को एक अलग जिल्ले के रूप में घोशित किया कुकी लैंड की मांग जेलेन गाम या लैंड ओफ फ्रीडम से लिख ली है इन्हें मनिपूर सामराज्यक को लुटेरे नगा हमलवारों से बचाने के लिए इमफाल गाटी के आसपास बसाया गया था ये लोग कुकी जोवी की खाना बदोश औरिजिन के विचार का भी विरोध करते हैं भारत में कुकी होम लैंड में मनिपूर के पहाड़ी जिल्ले शामिल थे इन में नगाशित, कंजंग, अखैन, फेक और नगा लैंड के दीमापूर के कुछ हिस्से कार्बी अंगलों, उत्तरी कशार, तरी कशार हिल्स और असम में हाफ लोंग और तरिपूरा के साथ-साथ बांगला देश में चत गाउं, पहाड़ी इलाकों के कुछ हिस्से शामिल थे 2018 में कियनो के अधक्ष P.S. हाउकिप ने अपनी किताब The World of Cookie Peoples में मनेपूर के पहाड़ी जिल्लों की कतित उपेक्षा के बारे में लिखा था इनमें खास तोर पर मैते बहूर राज्य सरकार के जरिये चुड़ा चांदपुर और चंदेल जैसे कुकी प्रभाव वाली जिल्लों का जिक्र किया गया था हाउकिप ने यह भी आरोप लगाया कि नगा विद्रोही समूध अशकों से कुकी की जमीने हड़पने की कोशिश कर रहे है 1993 के नगा कुकी जाती है हिंसा के बाद एक अलग कुकी लैंड की मांग तेज हो गई केन्यों के मुताबिक इस दोरान एक हजार से अधिक कुकी मारे गए वहीं इससे कई गुना लादा लोगों को विस्थापित होना पड़ा केन्यों ने आरोप लगाया कि मैत्ते उस समय कुकीयों की मदद के लिए नहीं आए उस वक्त मनिपूर में तैनात भारतिय सेना के 57 मांटिन डिविजिन के मेजर जनरल एके सैन गुपता ने कहा था कि हालाद वेहत कंपीर है स्तानिया लोग उगरवादियों से मिले हुए है यही वज़ा है कि हिंसा रोग पाना मुश्किल है इस हिंसा को सिर्फ पॉलिटिकल सल्यूशन है जब हालाद हाथ से निकलने लगे तो खुद उस समय की सीएम दोरेंदर सिंग ने केंदर की नरसिमा राफ सरकार से राश्ट्रपती शार्षन की सिफारिश किया इसके बाद 31 दिसमबर 1993 को मनेपूर में राश्ट्रपती शार्षन लगा जो अगले साल यानी 13 दिसमबर 1994 तक जारी रहा तब जाकर मनेपूर में शांती स्तापित हुई आज के लिए बस इतना ही आपकी इस खबर में क्या राए है हमारे कॉमेंट बॉक्स पर जरूर बताईएगा